वीडियो की मधुर शुरुआत करते हैं दोस्तों आखिर आप शिवलिंग पर चढ़ा हुआ बेलपत्र खाने से क्या होता है यह जानकर आप चौक जाएंगे ध्यान से इन पत्तों को देखिए आपने भी कई बार शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाया होगा और फिर उसे वहीं छोड़ दिया होगा लेकिन आज के बाद आप यह गलती नहीं करेंगे इन पत्तों की सहायता से आप ना सिर्फ अपने सैकड़ों काम कर सकते हैं बलकि दूसरों का भी भला कर सकते हैं आज की जानकारी बहुत ही सुन्दर और खास है अगर आपने इस वीडियो को मिस कर दिया तो सारी जिन्दगी पच्छताना पड़ेगा क्योंकि ऐसी जानकारी आपको कोई नहीं बताएगा आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि भगवान शिव के शिवलिंग पर चड़े हुए अगर आपके जीवन में किसी भी प्रकार की समस्या है चाहे पैसे की कमी हो, नौकरी नहीं मिल रही हो बीमारियों से परेशान हो या फिर बेटियों की शादी नहीं हो पा रही हो किसी भी प्रकार की समस्या हो इसका समाधान आपको इस जानकारी में मिलेगा आज का वीडियो देखिए और अपनी समस्त समस्याओं का निवारण पाएं अपने जीवन के केवल पांच्च से दस मिनट दीजिए और आप सब कुछ जान जाएंगे मैं आपसे वादा करता हूँ कि भगवान शिवशंकर भोले नाथ की कृपा आप पर बनेगी और आपकी सारी जिंदगी सुधर जाएगी हम आपके लिए खास चीज़ें लेकर आते हैं इसलिए अगर आप चैनल में नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब करें ताकि आप अच्छे और सुन्दर वीडियो मिस ना करें आईए आज जानते हैं इस गुप्त जानकारी के बारे में सबसे पहले भोले बाबा को नमस्कार करें और कमेंट में हर हर भोले लिखें दोस्तों आपने सुना होगा कि शिवलिंग पर चढ़ाए गए बेल पत्रकों को खाने से क्या फाइदे होते हैं आपने कई बार सुना होगा लेकिन आज आज आपको वास्तविक बातें पता चलेंगी जो कि आपको कहीं और नहीं मिलेंगी चाहे आप लाखों करोडों रुपए खर्च कर दें आपको पूरे टमें यह बातें नहीं पता चल पाएंगे तो वास्तव में जब आप शिवलिंग पर बेल पत्र को चढ़ाते हैं तो वह बेल पत्र कोई साधारन बेल पत्र नहीं रह जाता बलकि वहाँ साक्षात भगवान शिवशंकर भोले नात का प्रसाद बन जाता है तो दोस्तों यह वीडियो अपने फायदे के लिए ध्यान से सुनना और ध्यान से देखना आपको बता दें कि हमारे धर्म शास्त्र में कहा गया है कि शिवलिंग पर चढ़ा बेल पत्र 6 महीने तक बांसी नहीं माना जाता जी हाँ बेल पत्र को शिवलिंग पर चढ़ने के बाद उसे पुणह धोकर शिवलिंग पर 6 महीने तक चढ़ाया जा सकता है क्योंकि भारत में कई ऐसी जगहें हैं जहां पर शिवलिंग स्थापित है परंतु उसके आसपास बेल पत्र उपलब्ध नहीं हो पाते इसी वजह से कई लोग बेल पत्र उपलब्ध ना होने के कारण पुराने बेल पत्र का जो चूर्ण होता है उसको भगवान शिव शंकर भोले नात को चढ़ाते हैं ऐसा विधान है तो दोस्तों बेल पत्र को भगवान शिव जी पर चढ़ने के पीछे एक पौरानिक कथा ह और कथा के अनुसार जब समुद्र मंथन चल रहा था उसी समय समुद्र मंथन के दौरान अमरित के साथ कई और चीज भी निकली थी जिसमें से एक विष भी निकाला था विष को आप जहर भी कह सकते हैं और यह विष चारों और फैलने लगा था और इसी विष से शंकर के शरीर का तप बढ़ाने लगा जिसकी वजह आसपास का वातावरन जलने लगा और वहां देवी देवताओं ने प्राचीन वेध सलाहकारों से सलाह ली कि भगवान शिव शंकर को इस वेश से कैसे बचाया जाये तो दोस्तों उस समय जो प्राचीन वेद सलाहकार थे उन्होंने सलाह दी कि आप भगवान शिवशंकर भोलेनात को बेलपत्र का सेवन कराओ और और भगवान शिवशंकर को उसी समय वहाँ पर जो भी उपस्थित देवी देवताओं ने ततकाल बेलपत्र खिलाया और जल से स्नान कराया ठीक है इसके बाद भग भगवान शिवजी को बेलपत्र चढ़ने की परंपरा मानी गई है दोस्तों शिवलिंग पर बेलपत्र अर्पित करने के बाद हमें जल जरूर चढ़ाना चाहिए इससे भगवान शिव को शांती मिलती है और उनका आशीरवाद हमें प्राप्त होता है हमेशा ध्यान रखि ज़िना है कि कभी भी कटे फटे बेलपत्र भगवान शिव शंकर को आपको नहीं चढ़ाना है इसके पीछे भी एक कथा है क्योंकि जब भगवान शंकर जी ने जो है गणेश जी का कसर खंडित कर दिया था तभी से भगवान शिव शंकर भोले नाथ ने संकल्प लिया था कि कभी भी मुझे कोई खंडित चीज नहीं चढ़ाई जाए ना ही अर्पित की जाए तब से भगवान शंकर जी को कभी भी कोई चीज खंडित नहीं चढ़ाई जाती है चाहे वह बेलपत्र हो दोस्तों आप वीडियो को लाइक करते हुए चलिए और वाकई में भगवान शिव शंकर भोले नाथ की कृपा चाहते चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि हमारे चैनल के माध्यम से प्रती एक दिन आपको वैसे जानकारी दी जाएंगी जो आपके दैनिक जीवन में आपका जानना अत्यंत आवश्यक है और सभी को यह वीडियो शेयर भी जरूर कीजिएगा तो दोस्तों शिवलिंग पर अगर आप प्रती दिन बेलपत्र चड़ाते हैं तो सभी प्रकार की समस्याएं आपकी दूर हो जाएंगी भगवान शंकर जी के भक्तों को कभी भी पैसे की समस्या नहीं रहती है जो बेल पत्र को तिजोरी में रखते हैं उनके तिजोरियां में बरकत आती है पैसे की समस्या खत्म हो जाती है दोस्तों आप इस वीडियो को ध्यान से देखते रहिएगा क्योंकि बेल पत्र से जुड़ी संपूर्ण जानकारियां आपको यहां पर प्राप्त होगी साथ में यह जानकारी हमारे सभी भाईयों और बहनों को जानना अत्यंत आवश्यक है दोस्तों वीडियो में जो जानकारी बताई जा रही है यह जानकारी आप लाखों करोड रुपे खर्च करके भी कही नहीं प्राप्त कर पाएंगे इस प्रकार की जानकारी आपको नहीं मिलेगी इसलिए आप सभी दर्शकों से हाथ जोड़ कर प्रार्थना है कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुँचा दीजिए जी हाँ दोस्तों मैं कहना चाहूंगा कम से कम आप 10 से 15 लोगों को को तो यह वीडियो शेर कीजेगा ताकि आप सभी को शिव भग्वान की कृपा प्राप्त हो हो दोस्तों इस प्रकार की जानकारी बहुत ही अनमोल होती है बाद में चलकर यही जानकारी हमारे लिए काफी फाइदे मंद साबित होती है तो चलिए जानते हैं बेल पत्र संबंधी, कुछ विशेश जानकारी। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि प्राचीन पुराण में बताया गया है कि कुछ विशेश समय होता है जब बेल पत्र को कभी भी नहीं तोड़ना चाहिए। करांती के तिथी में आपको कभी भी नहीं तोड़ना चाहिए। साथ में सोमवार के दिन बेल पत्र को कभी भी नहीं तोड़ना चाहिए। का भी वास माना जाता है। ये हमारे धर्म शास्त्रों में मैं लिख लिखा है। और आप फिर भी 12 बजे के बाद अगर बेल पत्र को तोड़ते हैं तो इससे आपको पाप लगना निश्चित है दोस्तों। वीडियो को जरूर लाइक करते हुए चलिए बहुत ही विशेश जानकारी बता रहे हैं और कमेंट बॉक्स पर जरूर लिखिए। कोई भी आपकी मननत है आप चाहते हैं आपकी मनो कामना पूरी हो कमेंट बॉक्स में भगवान शिवशंकर भोले नाथ की जय हो ओम नमा। शिवाय जरूर लिखें। तो दोस्तों अब जो प्रशन आता है कि जो बेल पत्र की उत्पत्ति कैसे हुई। यह जानते हैं तो दोस्तों सकंद पुराण के अनुसार एक बार माता पारवती की पसीने की कुछ बूंदे मध्यांचल परवत पर जागिरी। इससे वहाँ एक पौधा उग गया जो बाद में बेल पत्र के नाम से जाना जाने लगा और बेल पत्र के रूप में पूजनीय हो गया। बेल पत्र को खाने के क्या फायदे होते हैं दोस्तों। बहुत ही सुन्दर वीडियो है। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। पूरा देखिएगा। आधा अधूरा ग्यान हमेशा लाबदाई नहीं होता है। देखिए, जब बेल पत्र को भगवान शिव शंकर भोले नाद जी शिवलिंग पर चड़ाते हैं, तो वह एक बेल पत्र नहीं रह जाता है, बलकि वह भगवान शिव का प्रसाद बन जाता है, जो कि असाध्य बीमारियों को दूर करने में, आपकी पीडा को भरने में, आखिरकार शिवलिंग पर चड़े बेल पत्र को नित्य रूप से खाने से क्या फाइदा मिलता है, क्या बदलाव आते हैं, हमारे जीवन में इसके बारे में जानेंगे दोस्तों, शिव जी पर चड़ा बेल पत्र को खाने से शरीर के सभी प्रकार के रोग दोश दूर हो ज तीन प्रकार के दोशों की वजह से आपके शरीर में अन्य दोश उत्पन्न होते हैं। अगर आप अपने जीवन में बिना रोगों के रहना चाहते हैं, तो आपको बेल पत्र का नित्य सेवन करना चाहिए। दोस्तों, आपने देखा होगा कि हमारे जीवन में कई लोग होते हैं जो मांस मचली मुरगा जैसे तामसिक भोजन कर लेते हैं, शराब पीते हैं, गुठखा तमबाकू, ये सब चीज जो होती हैं उसका सेवन करते हैं, परन्तु एक समय के बाद उन्हें लगता है कि जो वह पाप कर चुके हैं, उसको कैसे खत्म करें, तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूंगा, नित्य कम से कम ज्यादा नहीं, तो वन महीने में 10-15 बार, अगर आप भोले नात भगवान शिव शंकर पर चड़ा हुआ, बेल पत्र का प्रसाद धारन करेंगे, तो जो तामसिक ग करना अत्यंत आवश्यक है, इसके सेवन से आपके शरीर शुद्ध होता है, आप अपने अशुद्ध शरीर को पूर्ण रूप से स्वस्थ बनाने के लिए पूर्णता संपन्न हो जाते हैं, आपको भगवान शिव शंकर भोले नात के इस प्रसाद को ग्रहन करना अत्यंत आवश्यक है, आज ही से शुरू कर दीजिए, नित्य पांच बेलपत्र खाए, तीन सुबह दो शाम में खाने हैं, अगर नित्य खाते हैं, तो यह आपके शरीर में तमाम तामसिक तमस को समाप्त कर देगा, किसी भी प्रकार की बीमारियां हैं, पूर्णता समाप्त कर आपका भाग्य बलवान हो जाएगा। बेलपत्र खाने के बाद आपके शरीर में जो खून में किसी भी प्रकार की गंदगी है, वह धीमे धीमे खत्म होने लगेगी। आपका शरीर बहुत ही स्वच्छ हो जाएगा। एक बेलपत्र खा, दूसरे दिन दो बेलपत्र खाएं, तीसरे दिन तीन बेलपत्र उसको बढ़ाना होगा, धीरे धीरे खाए, लेकिन खाना जरूर है, ताकि आपके शरीर का जो खून है, वह बिलकुल शुद्ध हो जाए, साफ हो जाए मैं दोस्तों आपको बता दूँ कि जो बेलपत्र होता है, वह फिल्टर करने का कम भी करता है, आपके शरीर को, जैसे आपके शरीर में किड्नी होती है, किड्नी क्या करती है, जो पानी होता है, जो जो खून होता है, उसको फिल्टर करती है, उसी प्रकार से जो बेलपत्र है, वह भी आपके शरीर में जो अशुद्ध चीज होती है, आपके खून में जो गंदगी होती है, उसको साफ कर देते हैं, फिल्टर कर देता है इस वीडियो को, सभी दोस्तों को यह शेयर कीजिएगा, बहुत ही जानकारी, महत्वपूर्ण जानकारी है, साथ में दोस्तों हम आ ऐसी इच्छाएं हो होती होंगी, कि यह पैसा मुझे मिल जाए, आपके सामने वाला जो व्यक्ति रहता है, घर के आसपास वह आपसे अमीर है, आप चाहते हैं कि आप भी उतना पैसा कमाएं, आप भी महनत बहुत करते होंगे, लेकिन उतना धन नहीं कमा पाते हैं, जितना सामने वाला व्यक्ति धन कमा लेता है, बिना महनत के, क्योंकि दोस्तों महनत तो सभी लोग करते हैं, पैसा कमाने के लिए, लेकिन किस्मत की भी कोई बात होती है, किस्मत भी कोई चीज होती है, और यह किस्मत उनहीं लोगों का साथ देती है, जो लोग नित्य रूप से भ भगवान शिव शंकर भोले नाथ की पूजा करते हैं। और भगवान आपको मालूम है, भगवान शंकर का जिनके उपर आशिरवाद होता है, उन पर कभी भी किसी प्रकार की समस्या नहीं आती है। किसी भी प्रकार की बीमारी नहीं लगती। पैसे की कमी नहीं होती है दोस्तों, आपके जीवन में अगर आपके पास पैसा है, लेकिन मन में शांती नहीं है, तो आपके मन में हमेशा समस्या बनी रहेगी। क्योंकि मन शांत नहीं है, तो सब कुछ व्यर्थ सा लगता है, हमें केवल पैसों के पीछे ही नहीं भागना च चाहिए शांति सबसे important होती है और शांति देने के भगवान केवल भगवान शिव है जो इनके भक्त हैं हमेशा सुखी और संपन रहते हैं और खुद में ही lean भी रहते हैं और उन्हें ज्यादा किसी से मतलब भी नहीं होता है क्योंकि वह खुद में अकेले ही बहुत शक्तिश शाली होते हैं इसी लिए बेलपत्र को रोज चड़ा कर उस सेवन करिए हमेशा आपका मन जो है वह शांत रहेगा किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं आएगी आजकल के दैनिक जीवन में देखा गया है लोग छोटी से छोटी बातों में चिड़ चिड़ा जाते हैं गु बेलपत्र का सेवन करेंगे तो यह सारी समस्याओं का समाधान आपको मिलेगा साथ में दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि बेलपत्र के सेवन करने से सांसारिक जो मोह माया होती है यह समाप्त होने लगती है और आपको ज्यादा पैसा कमाने की इच्छा नहीं होती आप जितना पैसा कमा रहे हैं, उसी में संतुष्ट रहेंगे और खुशी आपके साथ बनी रहेगी। बेल पत्र खाने से सीधे भगवान शिव की कृपा प्राप्त होती है। दोस्तों, मैं आपको वह बातें बता रहा हूं जो आमतोर पर कोई नहीं बताएगा। अगर आप भगवान शिव का प्रसाद ग्रहन करते हैं, तो आपके जीवन की सभी समस्याओं का समाधान होगा। बेल पत्र का नित्य सेवन करने से सिध्धियां प्राप्त होती हैं, जिससे आप भूत, भविष्य और वर्तमान के बारे में जान सकते हैं। आप भविष्य की घटना को पहले से ही समझने लगेंगे। इसी लिए भगवान का आशीरवाद धीरे धीरे आपके जीवन में बढ़ने लगता है। जैसा कि आप जानते हैं, शिवलिंग पर चढ़ा बेल पत्र साधारन नहीं होता, उस पर भगवान शिव की कृपा होती है। मेरे इस चैनल में पहली बार आई, तो इस वीडियो को लाइक करें। इससे हमें खुशी मिलता है।